भाई, क्या आप लड़की को मैसेज कर करके परेशान हो गए हो, लेकिन लड़की आपको इग्नोर करने से बाजी नहीं आ रही, इग्नोर मार देती है, सीन करके छोड़ देती है और आप यहाँ पर परेशान कि साला मैं गड़बड़ क्या कर रहा हूँ। टेंशन ना लो, आज मैं आपको तीन ऐसे तरीके बताने वाला हूँ जिसके बाद लड़की धकाधक रिप्लाई करेगी, मतलब इतना ज्यादा कि तुम परेशान हो जाओगे। करनी है कुछ चीजें। सबसे पहली चीज है कि कॉन्फिडेंस लेकर आओ, मतलब भाई आपको कॉन्फिडेंस लाना पड़ेगा। होता क्या है कि आप इतने बार इग्नोर हो जाते हो, इतने बार आपकी फट चुकी होती है कि अब और फटवाने की हिम्मत नहीं होती। इस बार भी लगता है कि यार फिर मैसेज करूंगा, फिर इग्नोर कर देगी, फिर टाई टाई फेस। कॉन्फिडेंस का लाना जरूरी है। हालांकि चैट में कॉन्फिडेंस का इतना कुछ ज्यादा इंपैक्ट पड़ता नहीं है, लेकिन आप क्या लिख रहे हो, कब लिख रहे हो और कैसे लिख रहे हो, इसका काफी प्रभाव पड़ता है। हाय, क्या मैं फ्रेंडशिप कर सकता हूँ? और हे रिमेम्बर, कल प्रिया के बर्थडे में हम मिले थे। इन दोनों में काफी ज्यादा फर्क है। तो भैया जी कॉन्फिडेंस के साथ शुरुआत करो और एक चीज याद रखना कि तभी मैसेज करना जब लड़की फ्री हो। कहीं पता लगा वो ट्यूशन ले रही है और यहाँ तुम मैसेज पेल रहे हो, ना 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 ना। दूसरी चीज है कि टॉपिक इंटरेस्टिंग रखो, मतलब कि बॉयफ्रेंड है या नहीं है, कौन है, उसकी क्या राशि है, कहाँ रहता है, कब रहता है, ये वो। पागल हो क्या? कुछ कुछ और तगड़े शिकारी होते हैं कि कभी किस किया है, वर्जिन हो, अरे बेवकूफ हो क्या यार। इनके अलावा भी बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं जिसपे आप बात कर सकते हो। पता है लड़की के लिए सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक क्या होता है? लड़की, वो खुद। लड़कियों को खुद के बारे में बात करना इतना ज्यादा पसंद होता है, इतना ज्यादा पसंद होता है कि बस बहुत ज्यादा। किसी भी टॉपिक को घुमा फिरा के उसी पे ला दो। अगर पढ़ाई की बात हो रही है तो तुम मुझसे पूछो यार तुम पढ़ने में कैसी हो, टॉपर ही होगी। अब उसको बहुत मजे आएंगे एक्सप्लेन करने में कि मैं टॉपर क्यों हूं और मैं टॉपर क्यों नहीं हूं। यही तो वो चाहती है कि उसके बारे में बात करो। अगर आजकल आईपीएल के बारे में बात चल रही है तो तुम मुझसे पूछो आईपीएल देखती हो क्या, तुम्हारी फेवरेट टीम कौन सी है, तुम्हारा फेवरेट क्रिकेटर कौन सा है। जितना हो सके आप, आपका, तुम, तुम्हारा, तेरा, मतलब जो भी तुम यूज करते हो, मतलब कि उसके बारे में बात होनी चाहिए, आपके बारे में नहीं। हम तो यहाँ पर अपने बारे में ही लगे हुए हैं कि पता है मैं ये करता हूँ, पता है मैंने ये किया, पता है मैं ये करने वाला हूँ। अबे उसको क्या लेना देना, साले अभी बॉयफ्रेंड थोड़े बने हो तुम। ऐसी बात चल रही है कि पता है हमारे ग्रुप में ना एक लड़की है, उसके पीछे सब लोग दीवाने रहते हैं, इतने ज्यादा कि क्या बताऊं। हर एक ग्रुप में कोई ना कोई ऐसी लड़की जरूर होती है। तुम्हारे में कौन है? शायद तुम ही होगी। अब लड़की इतना मंद मंद मुस्का रही होगी और तुमसे पूछेगी अरे तुम्हें ऐसा क्यों लगा कि मैं हूँ, तुमने मेरा ही नाम क्यों लिया? तुम बोलोगे अरे अरे ऐसा कुछ नहीं, वो लेकिन ना ना बताओ, तुम बस बताओ। उसके बॉयफ्रेंड का मैसेज भी आ रहा होगा ना, उसको भी इग्नोर मारेगी, चल हट अभी इससे बात करने दे। तो भैया जो बात करनी है लड़की के बारे में बात करो, मजा आ जाएगा। तीसरी चीज करनी है कि मिस्ट्री बना के रखनी है। कभी भी लड़की को ना बाय बोलना हो या तुम्हें लगे कि बस आज का हो गया, बस खत्म होने वाला है, तो लड़की को जाते जाते एक मिस्ट्री में जरूर छोड़कर जाना, ऐसा उलझा देना कि सुलझ ही ना पाए। एग्जाम्पल, अरे सुनो यार एक सजेशन चाहिए था, बता दो ना। वो पूछेगी कि हाँ बोलो, तो तुम बोलो चलो कल पूछता हूँ, अभी यार ट्यूशन के लिए लेट हो रहा हूँ। ऐसे अगर वो थोड़ा ओपन है तो तुम बोल सकते हो कि पता है आज हम एक लड़की पे प्रैंक करने वाले हैं, मैं उसको प्रपोज करूंगा और देखते हैं उसका रिस्पॉन्स क्या आता है। जिस तरीके से लाइन देती है मुझे लग रहा है हाँ करेगी। चलो फिर जैसा होता है मैं तुम्हें कल बताता हूँ, अभी मैं लेट हो रहा हूँ, मैं चलता हूँ, बाय बोई बोल के निकल लो तुम। मोस्ट प्रोबेबली तो वो खुद ही मैसेज करेगी और पूछेगी कि अरे कल का क्या हुआ, या अगर तुम ही मैसेज करते हो तो पहला क्वेश्चन वो यही पूछेगी कि कल का क्या सीन रहा। भैया सच बोलना अच्छी बात है, लेकिन बातों को बनाना और बातों को छुपाना सीखो, बहुत सक्सेस हो जाओगे। मैं एक चीज बोलता हूं कि मुर्दे गाड़ो कम और खोदो ज्यादा और बातें बोलो कम और समझदार तो हो ही। अच्छा एक रिक्वेस्ट थी मेरे भाई की यार नीचे ना बेल नोटिफिकेशन देखते जाना, तुमने ऑन किया है क्या? सब्सक्राइब किया है मुझे पता है, लेकिन वो जो घंटा है ना उसके दोनों तरफ ऊपर कुछ बना हुआ आएगा, देख लो यार। मतलब यार ऐसे ही चले जाओगे, देख लो दो सेकंड लगने यार। अगर वो घंटा नहीं दबाए तो दबा लेना यार, तुम्हें नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। बाकी तुम वीडियो को लाइक करते हो ना, मतलब कर, कर दिया करो यार, तुम क्या कर रहे हो? और शेयर कर देना वीडियो, मतलब अपनी वाली के लिए इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हो लेकिन शेयर नहीं किया जाता। जो जो शेयर करेगा ना उसको उसकी बंदी मिलेगी ही मिलेगी।